तो हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल SMII पे। और इस चैनल में दोस्तों हम आपके लिए लेटेस्ट investment ideas लेके आते रहते हैं और आपको नए नए स्टॉक्स में निवेश की राय देते हैं। दोस्तों बात करते हैं एक penny stock की, Comfort intech की, क्योंकि दोस्तों इस स्टॉक में आज बुलिश मोमेंटम देखने को मिल रहा है। पिछले कुछ दिनों से गिरावट थी लेकिन आज फिर रिवर्सल हो गया है। तो आइए इसके चार्ट का analysis कर लेते हैं, valuation का डाटा चेक कर लेते हैं, देख लेते हैं कि क्या ट्रेंड्स आने वाले टाइम में रह सकते हैं और अब हमें क्या करना चाहिए, बाई, सेल या होल्ड। तो नए आए हो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि दोस्तों इस चैनल में हम जो valuations का डाटा है, जो fundamentals का डाटा है और जो टेक्निकल चार्ट है उसको analysis करने के बाद ही किसी स्टॉक में निवेश की राय देते हैं, क्योंकि यहाँ पे वॉलेटिलिटी बहुत ही ज़्यादा होती है। सबसे पहले इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लो। जून क्वार्टर में प्रमोटर की होल्डिंग 57.46% थी, जबकि सितंबर में भी कोई चेंज नहीं हुआ है। ये एक अच्छी बात है। और यदि एफ I S की होल्डिंग देखें तो जून में 0.48% थी, जबकि आप देख सकते हो कि सितंबर 23 में एफ I S की होल्डिंग नील हो गई है। तो उन्होंने भी यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लिया है, क्योंकि पहले ये स्टॉक बहुत ही तेज़ी से भागा था तो इसलिए उन्होंने भी कुछ प्रॉफिट बुक किया है। एफ I S की अब होल्डिंग सितंबर में कोई नहीं है, लेकिन प्रमोटर की होल्डिंग में कोई भी चेंज देखने को नहीं मिला है, क्योंकि वैल्यूएशन अभी भी सही है। पीई मल्टीपल्स 27 के हैं और इंडस्ट्री की पीई रेशो 64 की है, क्योंकि दोस्तों कंपनी के अभी क्वार्टरली नतीजे नहीं आए हैं, तो जब तक नतीजे नहीं आएंगे तब तक अनसर्टेनिटी बनी रहेगी। ये जो कंपनी है डिफरेंट सेक्टर्स में काम करती है, ट्रेडिंग ट्रेडिंग का भी काम करती है। डिफरेंट टाइप के जो गुड्स हैं जैसे कि फैंस हैं, फैब्रिक्स हैं, वाटर हीटर है, मोनोब्लॉक पंप्स हैं और ई कॉमर्स market प्लेटफॉर्म्स पे भी ये कंपनी जो है वो ट्रेडिंग का काम करती है। तो ऑनलाइन सर्विसेज प्रोवाइड करती है, ट्रेडिंग करती है। In addition to this, the company is also operating in the other allied business, that is distilleries. तो कंपनी जो है डिस्टिलरी सेक्टर में भी काम करती है और अदर टाइप के जो प्रोडक्ट्स हैं वो भी सप्लाई करती है। तो आइए इसका आप टेक्निकल चार्ट का analysis कर लेते हैं। बिजनेस तो अच्छा है लेकिन टेक्निकल में देखें तो इसमें अब रेंज बाउंड काम होता आपको दिखाई दे रहा है। लोअर लेवल पे 7.20 के राउंड एक सपोर्ट जोन है, जबकि इसका जो resistance है वो 8.10 के राउंड है। तो मोटा मोटा आप कह सकते हो 7 से लेके और 8 के बीच में ये स्टॉक जो है वो कंसोलिडेट कर रहा है। ये इसका लोअर सपोर्ट है, जबकि यहाँ पे इसका जो है वो resistance जोन है। ये इसका resistance है, ये 8.10 के राउंड है, जो सपोर्ट है वो 7 के राउंड है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे इस स्टॉक ने इसी लेवल के राउंड जो है सपोर्ट बनाया और यहाँ पे एक रिवर्सल हुआ, लेकिन यहाँ पे 8 के ऊपर जैसे ही ये स्टॉक गया फिर इस स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग आ गई। अब फिर ये जो स्टॉक है ये सेवन के राउंड सपोर्ट बना के एक ब्यूलिश रिवर्सल शो करता दिखाई दे रहा है, बीच में अपर सर्किट भी लग रहा है, तो मतलब एक ब्यूलिश ट्रेंड है। यदि ये स्टॉक आने वाले टाइम में एट के टेन को एट पॉइंट टेन के लेवल को क्रॉस कर लेता है और ऊपर सस्टेन कर जाता है तो फिर एक अच्छा रिवर्सल इस स्टॉक में हो सकता है। अदरवाइज ये स्टॉक इन्हीं लेवल्स के बीच में जो है वो कंसोलिडेट करता दिखाई दे सकता है with in next few days, क्योंकि अभी इसकी जो फाइनेंशियल रिपोर्ट है वो नहीं आई है और इसके जो जून क्वार्टर के नंबर्स थे वो मिक्स ट्रेंड शो कर रहे हैं। प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट जो है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी बढ़ रहा है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी बढ़ रहा है, लेकिन कंपनी का जो रेवेन्यू है वो कंटिन्यूसली कॉन्ट्रैक्ट होता दिखाई दे रहा है। अब सितंबर में देखना है कि कंपनी के नतीजे कैसे आते हैं। यदि कंपनी का रेवेन्यू फिर नीचे गिर गया तो फिर थोड़ी दिक्कतें हो सकती है, लेकिन यदि कंपनी का रेवेन्यू बढ़ गया तो फिर इस स्टॉक में एक ब्यूलिश रिवर्सल, ब्यूलिश ट्रेंड फिर देखने को मिल सकते हैं। तो इसलिए आप अपना रिस्क प्रोफाइल देखने के बाद इस स्टॉक में निवेश कर सकते हैं। थोड़ा लॉन्ग टाइम के लिए ही निवेश करें। शॉर्ट टर्म में अभी इस स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग और शॉर्ट टर्म में थोड़ी वॉलेटिलिटी रह सकती है, क्योंकि अभी इसने डेट भी दी आई है। हम एक बार लेटेस्ट अपडेट आपको शो कर देते हैं। We will go to the site of the Bombay Stock Exchange to check the latest update and the latest news. इसकी एक यदि लेटेस्ट अनाउंसमेंट देखें तो यहाँ पे देखो, इस कंपनी ने जो बोर्ड की मीटिंग है उसकी इंटीमेशन दे दी है। यहाँ पे देख सकते हो, the company has announce that the meeting of the board of directors is scheduled on nine eleven two thousand twenty three. तो ये एक बड़ी अपडेट आ चुकी है दोस्तों। कंपनी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग जो है वो फिक्स कर दी गई है to take on record the unaudited financial and consolidated financial results. तो कंपनी ने अपने रिजल्ट्स का डेट डिक्लेयर कर दी गई है। नाइन्थ नवंबर को इसके बोर्ड की मीटिंग होगी और इसके फाइनेंशियल रिजल्ट्स जो हैं वो डिक्लेयर किए जाएंगे for the Q two, that is the quarter two and the half year one. पहला जो फाइनेंशियल ईयर का हाफ ईयर है उस दिन इसके रिजल्ट्स जो हैं वो डिक्लेयर होंगे। तो फ्यूचर में इसकी जो परफॉर्मेंस है वो उसके क्वार्टरली नतीजों पे ही डिपेंड करेगी। तो इसलिए थोड़ा वेट एंड वॉच कर सकते हो आप, और जो हमने आपको लेवल्स बताए हैं शॉर्ट टर्म में उस पर फोकस कर सकते हैं। सो thanks again, मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अभी तक दोस्तों हमारे साथ नहीं जुड़े हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और आप बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर लें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन जो है वो मिलते रहेंगे। क्योंकि दोस्तों इस चैनल में हम डिटेल एनालिसिस करते हैं और फिर आपको निवेश की राय देते हैं, अपना ओपिनियन आपके साथ शेयर करते हैं, लेकिन ये हमारा अपना ओपिनियन होता है। आप अपना खुद का रिस्क प्रोफाइल देखने के बाद किसी स्टॉक में निवेश करें, क्योंकि पैसा आपका है, प्रॉफिट होगा वो भी आपका होगा, लॉस होगा तो वो भी आपका होगा। तो हमारी यही राय है, आप अपने टारगेट सेट करें, टाइम होरिजोन सेट करें, फिर ही किसी स्टॉक में निवेश करें। Thanks again दोस्तों, मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ नए investment आइडिया के साथ।